नमस्कार साथियों, Emitra यूट्यूब चैनल पर आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो हम आपको बताएंगे Rajasthan police Kennel Boy भर्ती से संबंधित दोस्तों जो इंटरव्यू के समय क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण पार्ट दोस्तों आज हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों एक तो आज हम ये इस पार्ट को बताएंगे जो कि सबसे महत्वपूर्ण है। इसके बाद दोस्तों एक पार्ट और है जो पंद्रह नंबर पार्ट है, वो भी दोस्तों आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होगा। तो दोस्तों हम आपको बता देते हैं, एक तो एक नंबर का पार्ट और एक दोस्तों पाँच नंबर का पार्ट और एक दोस्तों आज करा रहे हैं ये चौदह नंबर पार्ट है और इसके अलावा दोस्तों एक पंद्रह नंबर पार्ट है। तो ये साथियों तीन पार्ट हैं, ये तीन पार्ट नहीं साथियों चार पार्ट है। तो चार पार्ट सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है दोस्तों। आपको केवल इन चार पार्टों पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन आपके केनल डॉग से संबंधित ही पूछे जाएंगे। तो आपको दोस्तों इन चार पार्टों को बहुत ही अच्छी तरीक़ा से दोस्तों आपको नोट कर लेना है। और दोस्तों आपको इनको एक तरीका से एक कुछ आपकी जो भी आप होमवर्क कॉपी हो आपकी उसमें इन पार्टों को लिख लेना होगा क्योंकि दोस्तों ये सबसे महत्वपूर्ण पार्ट हैं केनल डॉग से संबंधित, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन केनल डॉग से संबंधित ही दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे। तो दोस्तों आपको एक तो ये पार्ट आपके कॉपी में दोस्तों आपको दोस्तों ये नोट कर लेना है और दोस्तों एक पाँच नंबर का पार्ट है वो भी आपको दोस्तों आपकी कॉपी में नोट कर लेना है। और दोस्तों एक एक नंबर का पार्ट है, इसके बाद दोस्तों एक पंद्रह नंबर का पार्ट जो कि दोस्तों अगले वीडियो में बताएंगे। तो आज चौदहवां पार्ट है दोस्तों जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये पार्ट दोस्तों टोटली कंप्लीटली रूप से देखा जाए तो दोस्तों केवल और केवल केनल डॉग से संबंधित जितनी भी बीमारियां होती हैं, किस प्रकार से उनमें बीमारियां होती हैं, तो ये दोस्तों केवल केवल और केवल उन केनल डॉग की बीमारियों से संबंधित है। इसके बाद बात करते हैं साथियों एक पंद्रह नंबर का पार्ट होगा जिसमें दोस्तों आपको केवल और केवल वही बताया जाएगा केनल डॉग को कितनी स्केल पर दोस्तों खाना देना चाहिए और किस प्रकार से उसकी साफ़ सफाई करनी चाहिए। तो दोस्तों वो आपका पार्ट नंबर पंद्रह होगा क्योंकि दोस्तों ये पार्ट आपके नोटिफिकेशन में दोस्तों अलग से लिखे हुए हैं, इसलिए आपको दोस्तों इन पार्टों का हमको एक तो हमने ये पार्ट बना दिया जो कि बीमारियों से संबंधित केनल डॉग की से, और एक अगला पार्ट होगा पंद्रहवां जो कि दोस्तों केनल डॉग की खाना स्केल से संबंधित होगा। तो दोस्तों ये दो पार्ट और एक पांचवा पार्ट और एक पहला पार्ट दोस्तों आपको बिल्कुल रट लेने हैं। तो चलिए साथियों पहले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। कुत्तों में कौन-कौन सी बीमारी होती है, तो यहाँ पर पूछा गया साथियों आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कुत्तों में कौन-कौन सी बीमारियां होती है। जैसे दोस्तों पहले जो आप मौखिक एग्ज़ाम दी होगी स्कूलों में, जो मौखिक एग्ज़ाम हुआ करती थी दोस्तों पहले, जो दोस्तों आपको टीचर आगे बैठता तो आप उनके सामने बैठते थे और डायरेक्ट टीचर आपसे क्वेश्चन पूछता था। इसी प्रकार दोस्तों आपसे इंटरव्यू के समय क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आपको दोस्तों बेझिझक जवाब देना होगा और दोस्तों अपनी लैंग्वेज में जवाब देना है। ये तो दोस्तों किताबी भाषा है, इसमें लिखी हुई हम बता रही है, आपको तो अपनी लैंग्वेज में जवाब देना होगा। आपको दोस्तों किसी क्वेश्चन के दोस्तों आंसर यदि आप नहीं आता है तो भी दोस्तों आपको कुछ ना कुछ तरीका से कुछ भी आंसर दे देना होगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपने कुछ भी नहीं बताया तो डायरेक्ट आप इंटरव्यू से बाहर कर दिए जाएंगे। इसलिए आपको कुछ ना कुछ तो उसमें बताना ही होगा और अपनी देसी भाषा में बताना है बिल्कुल, क्योंकि दोस्तों उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है आपको हिंदी भाषा का नॉलेज होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों पहले क्वेश्चन को बताते हैं, कुत्तों में कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। कुत्तों में कौन कौन सी बीमारियां होती हैं? तो दोस्तों आप जो ज़्यादा बीमारियों का नाम दोस्तों ध्यान नहीं रखा माते तो आपको देख रेबीज, एक तो रेबीज आपको ध्यान रख लेना होगा। इसके बाद आपको एक और रख लेना है मैक्स, इसके बाद दोस्तों पार्वो। ये दोस्तों तीन बीमारी हैं। तो दोस्तों आपको एक बीमारी का भी दोस्तों आपको ध्यान रखा तो वो आपके लिए इंटरव्यू में दोस्तों प्लस पॉइंट दे देंगे। तो आपको इनमें से तीनों में से यदि तीन नहीं आते, यदि तीन आ जाती है तो प्लस पॉइंट ज़्यादा ही मिलेगा, लेकिन दोस्तों आप नहीं आती तो फिर भी आपको एक ना एक या दो बीमारी का नाम तो आपको बहुत ही ज़रूर बताना है। तो सबसे ज़्यादा बीमारी दोस्तों कुत्तों में मैक्टस रोग की देखने को मिलती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुत्ता बीमार कैसे चलता है? यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कुत्ता बीमार कैसे पता चलता है? यदि आपका कुत्ता दोस्तों इसमें मिसप्रिंट है थोड़ा, यदि आपका कुत्ता दोस्तों बीमार है तो आपको पता कैसे चलेगा? ये दोस्तों आपसे इंटरव्यू के समय जो जो भी अधिकारी लेगा वो पूछेगा यदि आपका कुत्ता बीमार है तो आपको किस प्रकार से पता चलेगा। तो दोस्तों आपको अपनी भाषा में जवाब देना है, ये किताबी लैंग्वेज है। अगर आपका कुत्ता बीमार है, अचानक ही अपने व्यवहार को बदलना शुरू कर देता है, यदि दोस्तों आपका कुत्ता बीमार होगा तो अपने व्यवहार को बदलना शुरू कर देता है तो आपको गंभीर हो जाना चाहिए। अगर वो खांसने छींकने अगर वो खांसने छींकने या कम पानी पीना शुरू कर दे तो बिना किसी देरी के डॉक्टर के पास लेकर जाएं, उसके भोजन पर खास ध्यान दें। तो दोस्तों यहाँ पर यही पूछा गया है, यदि आपका कुत्ता बीमार है तो आप किस प्रकार से पता करेंगे। तो आपको किस प्रकार से पता करना है, अगर आपका कुत्ता अचानक से अपने व्यवहार को बदल देता है तो आपको बताना है, यदि हमारा कुत्ता अचानक से अपने व्यवहार को बदल लेता है, जैसे उसमें दोस्तों कोई परिवर्तन आ जाता है, जैसे जैसे गंभीर परिवर्तन की बात करते हैं, जैसे खांसने लग जाता है, छींकने लग जाता है या कम पानी पीने लग जाता है, तो दोस्तों आपको समझ लेना है कि आपका कुत्ता बीमार है और आपको तुरंत डॉक्टर के पास ले जाना होगा। तो दोस्तों आपको ये अपनी भाषा में बताना है उनके सामने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुत्तों में होने वाली पार्वोवायरस बीमारी का मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन को तो आपको हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों याद कर लेना है। इसमें यहाँ पर पूछा है कुत्तों में होने वाली पार्वोवायरस बीमारी का मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यही ध्यान रखना है, कुत्तों में सर्वाधिक रूप से होने वाली बीमारी दोस्तों कौन सी है? पार्वोवायरस। इसी दोस्तों बीमारी के कारण ज़्यादातर कुत्ते की दोस्तों डेथ हो जाती है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बीमारी है कुत्तों से संबंधित पार्वोवायरस। और दोस्तों एक और इसके बाद बात करते हैं दोस्तों ये किससे होती है, इसका मुख्य कारण आपको बताना होगा। मौसम, मौसम बदलने से कुत्तों में पार्वोवायरस का संक्रमण फैलने लगता है। जिन कुत्तों को पैदा होने के आधे महीने और डेढ़ महीने में पार्वो टीका लगता है उन्हें यह बीमारी नहीं होती है। इसके साथ ही ढाई महीने में बूस्टर डोज लगाया जाता है। तो दोस्तों आपसे यह भी पूछ सकता है कि पार्वोवायरस का दोस्तों टीका कुत्ते में कितने माह के अंदर लगाया जाता है। तो यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों, जिन कुत्तों को पैदा होने के आधे महीने और डेढ़ महीने में पार्वो का टीका लगता है उन्हें यह बीमारी नहीं होती है। तो यहाँ पर दिया हुआ है आधे महीने और डेढ़ महीने में पार्वो को टीका लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, तो दोस्तों आपको ये बहुत ही अच्छी तरीका से ध्यान रख लेना है। कुत्तों में सबसे आम वायरस क्या होता है? तो दोस्तों यही वायरस है, इसका ही दूसरा नाम है। यहाँ पर पूछा गया है कुत्तों में सबसे आम वायरस क्या है? तो दोस्तों कुत्तों में सबसे आम वायरस क्या होता है? डिस्टेपर। डिस्टेपर कुत्तों में संक्रामक रोग है जो मृत्यु का प्रमुख कारण बनता है। डिस्टेपर संक्रामक रोग है जो कुत्तों में मृत्यु का कारण बनता है। और दोस्तों इसी, इसी में दोस्तों उपस्थित होता है पार्वोवायरस, दूषित मल के संपर्क में आने से जो कि फैलता है। पार्वोवायरस होता है जो कि दूषित मल के संपर्क में आने से साथियों फैलता है। तो कुत्तों में सबसे आम वायरस क्या होता है? डिस्टेपर कुत्तों में संक्रामक रोग मृत्यु का कारण बनता है। पार्वोवायरस दूषित मल के संपर्क में आने से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, कुत्ते को दस्त लगने पर क्या दें? तो यहाँ पर नेक्स्ट पूछा गया साथियों, कुत्ते को दस्त लगने पर क्या दें बताइए। ऐसी स्थिति में दोस्तों आपको अपनी भाषा में जवाब देना होगा। ऐसी स्थिति में कुत्ते को कुछ दिनों, दिनों के लिए डायरिया के प्रभाव खत्म होने तक ब्लड डाइट देनी चाहिए। ब्लड डाइट दोस्तों एक तरीका से पोषण का प्रकार है जिसमें आमतौर पर, जिसमें आमतौर पर नरम कम फाइबर वाला आहार, कच्चे, कच्चे की बजाय पका हुआ और बिना मसालेदार वाला खाना आदि शामिल होते हैं। तो ब्लड डाइट के अंदर दोस्तों क्या-क्या शामिल होते हैं? एक तो होता है नरम आमतौर पर नरम, कम फाइबर वाला आहार, कच्चे की बजाय पका हुआ और बिना मसाले वाला खाना आदि शामिल होते हैं। तो दोस्तों आपको डायरेक्ट ही बता देना होगा, जैसे आप, आपको बता देना होगा यदि कुत्ते को दस्त लग जाए तो क्या देना चाहिए, तो आपको डायरेक्ट बता देना है ब्लड ब्लेड डाइट देनी चाहिए। अब ब्लेड आपसे ये भी पूछ सकता है कि ब्लेड डाइट के अंदर दोस्तों क्या क्या आते हैं, तो आपको ये बता देना है उसमें आमतौर पर नरम, कम फाइबर वाला आहार और कच्चे की बजाय पका हुआ और बिना मसालेदार खाना आता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, रेबीज के लक्षण कितने दिन में दिखते हैं? तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है रेबीज के लक्षण, रेबीज के लक्षण कितने दिन में दिखते हैं? तो रेबीज के लक्षण ज़्यादातर मामलों में तीन महीनों के भीतर नज़र आने लगते हैं। तो रेबीज के लक्षण ज़्यादातर दोस्तों तीन महीनों के अंदर नज़र आने लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो दोस्तों इसको तो आपको सिंपली बता देना है, उसमें पूछेगा आपसे रेबीज के लक्षण कितने दिनों में दिखाई देने लगते हैं, तो आपको डायरेक्ट आंसर बता देना है तीन महीनों के अंदर दिखाई देने लग जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पेट खराब होने पर कुत्ते को क्या खिलाएँ बताइए। पेट खराब होने पर, पेट खराब होने पर कुत्ते को क्या खिलाया जाना चाहिए आपको बताना है। सादे सफ़ेद चावल या दोस्तों सादे उबले चिकन को खिलाना चाहिए। यदि कुत्ते का पेट खराब है, यदि कुत्ते का पेट खराब है तो साथियों सादे सफ़ेद चावल या दोस्तों सादे उबले चिकन को खिलाना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो साथियों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है साथियों, कुत्ता का आयु कितना साल का होता है? तो आपको नॉर्मली तौर पर बताना है कुत्ते का आयु कितने साल का होता है। आमतौर पर देखा जाए तो कुत्तों की उम्र पंद्रह या सोलह साल के बीच होती है। तो दोस्तों आपको ज़्यादातर इसमें आपको अपनी भाषा में दोस्तों आंसर देने हैं, इस किताबी लैंग्वेज का तो बिल्कुल ही प्रयोग नहीं करना है, सीधा ही सीधा आपको दे देना होगा। जैसे कुत्तों की ज़्यादातर उम्र की बात की जाए तो एक प्रकार से देखा जाए तो पंद्रह या सोलह साल के बीच तक की होती है। आपको इस प्रकार से आंसर देना होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसी एक फेमस कुत्ते का नाम बताइए। तो यहाँ पर पूछा है किसी एक फेमस कुत्ते का नाम बताइए। तो किसी एक फेमस कुत्ते का नाम बताना है आपको साथियों, इसका नाम है टॉबी किथ। तो दोस्तों क्वेश्चन ही ऐसे हैं जो इसलिए वीडियो बनाने में भी थोड़ी दिक्कत आ रही। टॉबी किथ है, किसी एक फेमस कुत्ते का नाम बताइए, टॉबी किथ। एक कुत्ते का दोस्तों आपको नाम बता देना है जो कि बहुत, बहुत ही रूप से फेमस हो, तो टॉबी किथ इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुत्तों में पार्वो नामक बीमारी का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। तो दोस्तों ये डायरेक्ट आपको यहाँ पर पॉइंट बनाकर दे दिया है, कुत्तों में पार्वो नामक बीमारी का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। तो डायरेक्ट यहाँ आपसे पूछ लेगा किस बीमारी का संक्रमण साथियों कुत्तों में ज़्यादा रूप से देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपको बता देना होगा पार्वो बीमारी का संक्रमण ज़्यादातर रूप से देखने को मिलता है। पार्वो बीमारी का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। उल्टी बुखार के कारण कुत्ते भोजन छोड़ देते हैं और कमजोरी के कारण उनकी मौत हो जाती है। तो दोस्तों पार्वो बीमारी में क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं? एक लक्षण तो देगा आपके कुत्ते का उल्टी होगी और उसके लिए बुखार के कारण कुत्ते भोजन भी छोड़ देंगे। एक आपको उनको उल्टी होगी और वो उसको बुखार भी होगा और जिससे दोस्तों वे भोजन छोड़ देंगे और कमजोरी के कारण दोस्तों उनकी मौत भी हो जाती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो ये पॉइंट के रूप में दोस्तों यहाँ पर दिया गया, कुत्ते की बीमारी का घरेलू इलाज बताइए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुत्ते की कुत्ते की बीमारी का घरेलू इलाज बताइए। कुत्ते को कोई पेट संबंधी समस्या है तो आपको दोस्तों प्राथमिक उपचार बताना है। यदि आपका कुत्ता किसी कारणवश, आपसे डायरेक्ट पूछेगा, यदि आपका कुत्ता किसी कारणवश से बीमार पड़ जाता है तो आपके उसका घरेलू उपचार या दोस्तों आप प्राथमिक उपचार किस प्रकार से करेंगे। कुत्ते को कोई पेट की, आंसर बताएंगे दोस्तों, कुत्ते को कोई पेट की संबंधी समस्या हो जाती है तो अपने कुत्ते को कैमोमाइल चाय का सेवन करवाएं और बबूने के फूल से बनी है हर्बल टी। यहाँ पर नेक्स्ट बताया है, कुत्ते को कोई पेट संबंधी समस्या है तो अपने कुत्ते को कैमोमाइल चाय का सेवन करवाएं और बबूने के बबूने के फूल से बनी बनी यह हर्बल टी कुत्ते की पेट की समस्या की बीमारी को दूर कर राहत देने लगती है। तो दोस्तों आपको बता देना है, इसमें शॉर्ट रूप में ले लेना है आपको साथियों, क्या क्या लेना है। एक तो दोस्तों आपको कैमोमाइल चाय आपको कुत्ते को देनी होगी, यदि उसके पेट में दोस्तों कोई गड़बड़ है तो आपको एक तो कैमोमाइल चाय देनी है। इसके बाद दोस्तों हर्बल टी एक आती है दोस्तों, बबूने के फूल से बनी हुई हर्बल टी दोस्तों आपको अपने कुत्ते को देनी होगी। तो दोस्तों ये प्राथमिक उपचार है, तो ये प्राथमिक उपचार दोस्तों जो कि घर पर किया जाता है, तो इस प्रकार आपको बताना होगा। और साथ ही आप टेंशन नहीं लें, आप इसके लिए हम ये एक तो ये पार्ट रहा और ये पांचवा पार्ट रहा और दोस्तों एक पहला पार्ट और एक पंद्रहवा पार्ट जो कि कैनल डॉग के खाने या स्किल से संबंधित होगा, एक वो पार्ट रहा। इन सभी की दोस्तों पीडीएफ बनाकर मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन साथियों उसकी लिंक दे दूंगा। तो आपका दोस्तों इंटरव्यू होगा उससे दो दिन पहले हम उसकी पीडीएफ डाल देंगे इन तीनों पार्टों की दोस्तों, जो कि आपको दोस्तों जाते समय पढ़नी है। और दोस्तों वैसे आपको वीडियो देख लेने हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्या पूछा गया, कुत्ता अगर खाना ना खाए तो क्या करें। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यदि आपको कुत्ता खाना नहीं खाता तो आपको क्या करना चाहिए। शुरुआत में भोजन के लिए उचित और नियमित समय निर्धारित करिए। जो खाना आप उसे दे रहे हैं उसे भी हर दिन उसे भी हर दिन बदलते रहें। सुनिश्चित करें कि आपका कुत्ता पर्याप्त पानी पी रहा हो। तो आपको इसका आंसर बताना हो, यदि आपका कुत्ता खाना नहीं खाना तो आपको दोस्तों सिंपली रूप से अपनी भाषा में बता देना है कि एक तो दोस्तों उसकी भोजन की व्यवस्था नियमित टाइम पर करनी चाहिए और दोस्तों उसको बदलता हुआ भोजन देना चाहिए। तो दोस्तों सिंपली रूप से अपनी भाषा में जवाब दे देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बीमार कुत्ता बिना खाए कब तक जीवित रह सकता है। तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, बीमार कुत्ता बिना खाए कब तक जीवित रह सकता है। तो दोस्तों इसका सिंपली रूप से जवाब देना है आपको, तीन से या चार दिन तक जीवित रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कुत्ते को नमक खिलाने से क्या होता है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, कुत्ते को नमक खिलाने से क्या होता है। अगर आप, तो आपको अपनी भाषा में जवाब देना, अगर आप कुत्ते को खाने में नमक दे रहे हैं तो ये उसकी आयु को कम कर सकता है। कुत्तों को बिना नमक डाले खाना दें। तो यहाँ पर पूछा गया है दोस्तों कि कुत्ते को नमक खिलाने से क्या होता है। तो दोस्तों इफेक्ट बताना है इसका। यदि आप अपने कुत्ते को दोस्तों नमक नमक युक्त खाना देंगे तो दोस्तों उसकी आयु कम हो जाएगी। तो इसलिए आपको कुत्तों को बिना नमक वाला खाना देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, कुत्ते की खुजली का घरेलू इलाज बताइए। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कुत्ते की खुजली का घरेलू इलाज बताइए। तो आपको दोस्तों आपके कुत्ते पर दोस्तों किसी प्रकार से खुजली वगैरह हो जाती है आपके कुत्ते को, तो आपको उसका घरेलू इलाज यानी प्राथमिक उपचार किस प्रकार से आप करेंगे, तो ये आपको बता देना होगा। तो यहाँ पर आंसर दिया है साथियों, बेकिंग सोडा का पेस्ट जब कुत्ते की त्वचा पर लगाया जाता है तो त्वचा पर चकत्ते को हटाने, खुजली को कम करने, तो त्वचा पर चकत्ते को हटाने, खुजली को कम करने और त्वचा की लालिमा और सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। तो दोस्तों इसका इलाज है बेकिंग सोडा पेस्ट कुत्ते की चर्बी पर लगाएँ, जिससे दोस्तों उसकी खुजली कम हो जाएगी। तो सीधा आंसर बता देना है आपको, तो ये बता देना आपको सीधा आंसर इसका बता देना, बेकिंग सोडा की पेस्ट कुत्ते की चमड़ी पर लगाएँ, जिससे दोस्तों उसकी खुजली में राहत मिलेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया साथियों, कुत्ते की मिर्गी की बीमारी का इलाज बताइए। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कुत्ते की मिर्गी का, कुत्ते की मिर्गी आती है दोस्तों, उसकी बीमारी का दोस्तों आपको इलाज बताना है, जो कि घरेलू इलाज होना चाहिए। घरेलू इलाज ही दोस्तों आपसे पूछेंगे, क्योंकि आप इंटरव्यू दे रहे हैं तो आपसे प्राथमिक उपचार ही पूछेंगे, अपने आइडिया के अनुसार आपको बताना होगा। तो कुत्ते की मिर्गी का बीमारी का दोस्तों प्राथमिक इलाज आपको बताना होगा। मिर्गी का दौरा यदि कुत्ते से संबंधित, मिर्गी का दौरा यदि कुत्ते को तीन या पाँच मिनट में समाप्त हो जाता है तो आपको कुत्ते के गर्दन और कमर पर ठंडे तौलिया डाल देना चाहिए, क्योंकि वह अत्यधिक मांसपेशियों में ऐंठन के कारण हाइपोथर्मिया हो सकता है। तो दोस्तों आपको इसके लिए क्या करना है, यदि कुत्ते को मिर्गी के दौरा तीन पाँच मिनट में समाप्त हो जाते तो दोस्तों उसकी गर्दन पर और कमर पर ठंडा तौलिया दोस्तों आपको डाल देना होगा, और क्योंकि दोस्तों इससे उसकी ऐंठन कम हो जाती है और हाइपोथर्मिया का दोस्तों कुत्ता शिकार नहीं होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, कुत्तों की बीमारी है। तो ये दो, दोस्तों आपको पहले ही बता दी हमने ये क्वेश्चन, तो कुत्तों की बीमारी है, कुत्तों की बीमारी का दोस्तों आपको ध्यान रख लेना, आपसे पूछेगा ये हंड्रेड वन परसेंट पूछेगा कि कुत्तों से संबंधित किसी एक बीमारी को बताइए। कैनाइन डिस्टेम्पर और कैनाइन पार्वोवायरस, डिया जियार्डिया, लाइम रोग। तो एक तो ये हो गई आपकी साथियों कैनाइन डिस्टेम्पर, और एक हो गई कैनाइन पार्वोवायरस, और एक हो गई साथियों जियार्डिया, और एक हो गई आपके चौथी नंबर की लाइम रोग। तो ये दोस्तों बीमारी है कुत्तों से संबंधित है। नेक्स्ट बात करते हैं साथियों, तो दोस्तों यही थी जो कि कुत्तों से संबंधित, ये केवल, ये केवल और केवल दोस्तों ये पार्ट जो कि स्पेशल से दिया हुआ है इंटरव्यू में कैनल डॉग से संबंधित, तो ये केवल और केवल दोस्तों आपके कैनल बॉय से संबंधित है। अब एक पार्ट और अपलोड करेंगे जो पंद्रह नंबर का पार्ट होगा साथियों, उसमें आपको केवल हम आपको ये बताएंगे कैनल डॉग से संबंधित कितनी स्किल पर दोस्तों खाना दिया ना, कुत्ते को खाना देना चाहिए, वो क्या खाने में देना चाहिए, किस प्रकार से दोस्तों उसको पौष्टिक आहार देना चाहिए। तो ये सभी जानकारी हम अगले पार्ट में दोस्तों आपको कवर कराएंगे। इसके बाद दोस्तों कैनल डॉग से संबंधित सभी महत्वपूर्ण दोस्तों क्वेश्चन है वे पूरे हो जाएंगे अगले पार्ट में। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट पार्ट के साथ। जब तक के लिए साथियों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।